जिलाधिकारी विमला आर ने जिले में नाइट लॉकडाउन के संदर्भ में शनिवार की रात सुधारित आदेश जारी किया है, जिसके अनुसार 28 दिसंबर की रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक का लॉकडाउन लागू होगा। पहले यह 24 दिसंबर की रात से ही लागू किया गया था, लेकिन इस निर्णय को बदल दिया गया है।
कलेक्टर ने अपने सुधारित आदेश में कहा है कि किसी भी तरह की पाबंदी लगाने के पूर्व जाहिर सूचना देने का निर्देश है, जिसके चलते प्रतिबंध 28 दिसंबर से लागू की जाएगी। इस सुधारित आदेश के बाद कई होटल रेस्टोरेंट वालों को राहत मिली है। सिटी में रात 9 बजे से ही सब बंद करना शुरू कर दिया गया था। जिन्हें सुधारित आदेश की जानकारी मिली, उनमें से कुछ ने अपने रेस्टोरेंट आदि दोबारा खोले। न्यू ईयर सेलिब्रेशन की भी तैयारियां थी, उन्हें भी राहत मिली है, लेकिन कोविड प्रोटोकॉल के सारे नियमों का पालन करना अनिवार्य है। इसके अलावा जमाबंदी यानी पाँच से अधिक लोगों को एकत्र होने पर प्रतिबंध पाँच से रात नौ से सुबह छह बजे तक लागू रहेगा। कोविड वार्ड तैयार रखने के निर्देश जिले में अचानक कोरोना संक्रमितों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ गया है। जिलाधिकारी ने सभी उच्च अधिकारियों की तत्काल बैठक लेकर सभी कोविड अस्पतालों वार्ड तैयार रखने के निर्देश दिए और खुद मेडिकल एम्स मेयो अस्पताल को भेंट देकर कोविड वार्ड को पूर्ण क्षमता से तैयार रखने का निर्देश दिया। बैठक में जिले में रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक जमाबंदी लागू करने के संदर्भ में सभी एकमत थे। दरअसल शुक्रवार को जिले में 12 संक्रमित मिले थे और दूसरे ही दिन शनिवार को यह संख्या बढ़कर 24 हो गई। उस पर भी सिटी में 21 नए संक्रमित पाए गए हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news nagpur.